Everyone, there is Anjali Gupta, Assistant Professor in RK College of Pharmacy, Prayagraj. So आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे addiction and drug dependency. Addiction और ड्रग डिपेंडेंसी ऑलमोस्ट एक जैसे वर्ड है, बट एक थोड़ा सा डिफरेंस है, एक कंडीशन है। ड्रग डिपेंडेंसी क्या है आपकी एडिक्शन के पहले की कंडीशन है। ड्रग ड्रग डिपेंडेंसी क्या है कि एडिक्शन के पहले की जस्ट फर्स्ट स्टेज है आपकी, उसे हम डिपेंडेंसी बोलेंगे, ठीक है। बाद में ये ड्रग की बहुत ज़्यादा रिपीटेबल वैल्यू होने की वजह से, रिपीटेड अमाउंट या हाई डोज की वजह से ये एडिक्शन में चेंज हो जाता है, राइट। बात करते हैं ड्रग एडिक्शन के डिफिनीशंस की। Drug addiction sorry drug addiction also called substance. अभी सबस्टेंस की भी हम बात करेंगे कि ये एक्चुअल में ये सबस्टेंस है क्या। Also called substance that use disorder in a disease that affect the person's brain and behavior and leads to an inability to control the use of a legal and illegal drug or medication. आपका ड्रग एडिक्शन या वो सबस्टेंस है या उस सबस्टेंस की वजह से है जो किसी भी एक पर्सन का ब्रेन या उसके बिहेवियर में चेंज ला सकता है, और वो एक ऐसी कंडीशन, ड्रग एडिक्शन एक ऐसी कंडीशन जिसे आप रिवर्स नहीं कर सकते हो, बहुत टिपिकल होता है उसको रिहेबिलिटाइज करने के लिए। यहाँ पे मैंने लिखा है inability to control the use, इसमें आप उस यूज़ को कंट्रोल नहीं कर सकते हो, इस कंडीशन को हम बोलेंगे ड्रग एडिक्शन। नेक्स्ट अगर डिफिनीशन की बात की जाए तो ये भी बहुत छोटा सा और अच्छा एक डिफिनीशन है दे रखा है इसमें। Drug addiction is a condition, drug addiction एक कंडीशन है in which any person that sense of well being is achieve only through drug taken. मतलब ड्रग एडिक्शन एक ऐसा एडिक्शन है या ऐसी कंडीशन है जिसमें कोई पर्सन या कोई भी ही या सी उस ड्रग को लेने के बाद बहुत ही वेलबींग फील करता है, बहुत गुड फील करता है। और इस कंडीशन को हम ये कह सकते हैं कि एक यूफोरिया की कंडीशन है जिसमें आ, इंसान क्या करता है, बहुत ही अच्छा फील करता है उस ड्रग को लेने के बाद। पहले क्या होता है कि हम कोई आ, कोई भी ड्रग ले रहे हैं, कोई भी ड्रग का मतलब है कि जो आपकी सीएनएस को अफेक्ट कर रही है, जो लेने के बाद आपको थोड़ा गुड फील हो रहा है, आपको अच्छा फील हो रहा है। आपने स्टार्टिंग में ली, अच्छा लगा, उस समय आपके लिए सपोज़ वो प्रेस्क्राइब थी, बट आपको अच्छा लगने की वजह से आप उसको फर्दर कंटिन्यू कर ही रहे हो अपने रूटीन में, राइट, अपने रूटीन में उसको कंटिन्यू कर रहे हो। अब क्या कर रहे हो आप, विदाउट प्रिस्क्रिप्शन आप उसको अपने रूटीन में ला रहे हो, तो ये क्या है, एक इलीगल है। ये क्या है, अभी तक आपके पास प्रिस्क्रिप्शन, प्रिस्क्रिप्शन था, डॉक्टर ने आपको रिकमेंड किया था तो आपने वो ड्रग ले, ले रहे थे, ठीक है। लेकिन अब डॉक्टर ने आपको ऐसा कोई ड्रग रिकमेंड नहीं की और आप अपने से ही रिकमेंड कर रहे हो, अपने से ही खुद को अच्छा फील, वेल फील करने के लिए, वेल बीइंग करने के लिए आप उस ड्रग को ले रहे हो, तो ये कंडीशन जाएगी क्या, ड्रग डिपेंडेंसी। आपको कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है तो उठ के आओ ये वाली टेबलेट खा लेते हैं, थोड़ा इसको खाने के बाद मुझे अच्छा फील होता है, राइट। तो ये एक ड्रग डिपेंडेंसी कंडीशन आ गई। इसमें आगे हम बात करेंगे अभी ड्रग एज्यू, ड्रग एब्यूज़ और मिसयूज़ की। तो ये डेफिनेशन आपको आई थिंक कि समझ में आ गई होगी। Drug addiction is a condition in which any person that sense of well being is a achieve only through drug taken. Okay, ये ड्रग एडिक्शन हो गया। Now drug dependence. Drug dependence क्या है? Dependence usually referred to as to a physical dependence on a substance and characterized by the symptoms of tolerance and with, uh, withdrawal symptoms. There is possibility to have physical dependence without producing drug addiction. मैंने अभी नॉर्मल लैंग्वेज में आपको समझा दिया, वही उसकी डेफिनेशन मैंने यहाँ पे आपको रिप्रेजेंट की कि जो डिपेंडेंसी है वो यूजुअली क्या हो सकता है कि उसमें पॉसिबिलिटी है कि इसको हम रिकवर कर सकते हैं, ठीक है, दूसरे मेडिकेशन के थ्रू हम उसको रिकवर कर सकते हैं। बट अगर ये जो कंडीशन है आपकी वो क्या है, ड्रग एडिक्शन के पहले की कंडीशन है, आप पहले डिपेंडेंट हुए, डिपेंडेंट होने के बाद फिर एडिक्टेड हुए, ठीक है। तो इसमें क्या चांसेस है कि आपके ड्रग को उस जो जिस ड्रग से आपको डिपेंडेंसी आ रही है उस ड्रग को हम विड्रॉल भी कर सकते हैं, ठीक है। विड्रॉल करने के बाद आपको उस ड्रग एडिक्शन से हम बचा भी सकते हैं ड्रग डिपेंडेंस में। एक और वर्ड आता है उसको अभी हम समझ लेते हैं, कौन सा, drug abuse and misuse. Drug abuse या मिसयूज सेम वर्ड है। Taking a drug in a manner, taking a drug in a manner और that dose, कोई भी ड्रग आप किसी मैनर में ले रहे हो, डोज में ले रहे हो, that was not recommended by the health care professional. That means आपको किसी हेल्थ केयर प्रोफेशनल ने, किसी फिजिशियन ने, किसी डॉक्टर ने आपको रिकमेंड नहीं किया, बट आप वो ड्रग ले रहे हो और अपने ही अकॉर्डिंग ले रहे हो, अपने ही अकॉर्डिंग आप उसका डोज डिसाइड कर रहे हो, तो ये क्या है आपका कि ड्रग एब्यूज़ कहलाता है। अगर आप रिकमेंडेड लेते, उनके टाइम और ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग रहते, दे लेते उस ड्रग को, तो वो एक आपकी नॉर्मल ड्रग प्रिस्क्राइब कहलाती। बट अगर आप विदाउट प्रिस्क्रिप्शन, विदाउट डॉक्टर के रिकमेंडेशन के, विदाउट हेल्थ केयर प्रोफेशनल के आप उस ड्रग को ले रहे हो तो दैट कॉल्स ड्रग एब्यूज या drug misuse. Okay, when person take drug not prescribe him her her मतलब जो पर्स ड्रग ली जा रही है वो पर्सन को प्रिस्क्राइब नहीं है, उसी को हम क्या बोल रहे हैं, ड्रग मिसयूज या ड्रग एब्यूज। ओके, यहाँ देख लेते हैं ड्रग एब्यूज या dependence are defined on a different scale that measures the degree and time of substance use. ये जो ड्रग एब्यूज़ है या ड्रग डिपेंडेंस है, ऑलमोस्ट एक कहा जा सकता है। ड्रग एब्यूज़ या drug dependence are defined as the different scale. इसको हम डिफाइन कर सकते हैं as a different scale that measure degree and time, कि कितने लंबे समय से इस ड्रग को ली जा रही है और क्या उसकी डिग्री है, मतलब क्या किस मतलब कितनी डोज पे ली जा रही है, उसका डोज और उसकी टाइम और ड्यूरेशन के कितने लंबे समय से ली जा रही है, तो उसके आधार पे हम ड्रग एब्यूज़ और ड्रग डिपेंडेंस को डिफाइन कर सकते हैं। Drug abuse is a first stage या early stage of the drug dependence. अब क्या है कि ड्रग डिपेंडेंस क्या है आपकी first stage, sorry drug abuse क्या है, ड्रग डिपेंडेंस की फर्स्ट स्टेज या अर्ली स्टेज है। And when there is a continue to use substance that developed drug dependence. अब किसी भी सब्सटेंस को आप कंटिन्यूली आप यूज़ कर रहे हो, यूज़ कर रहे हो तो वो चेंज हो जाएगा। पहले तो ड्रग एब्यूज़, देन उसके बाद आप उसको कंटिन्यूसली यूज़ कर रहे हो तो ये चेंज हो जाएगा किसमें, ड्रग डिपेंडेंस। उसके बावजूद अगर आप उस ड्रग को विड्रॉल नहीं कर रहे हो तो वो चेंज हो जाएगा ड्रग एडिक्शन में। ये सीरीज समझ में आई? सीरीज कौन सी? फर्स्टली क्या है, पहले आपने एक मिनट, क्या फर्स्ट ड्रग एब्यूज़ आया, दैट ड्रग डिपेंडेंस आया कि आप ड्रग पे डिपेंड्स हो गए, आपकी हैप्पीनेस, आपकी खुशी ड्रग पे डिपेंड हो गई। फिर आपका क्या आया कि अगर आपने रिमूव किया, विड्रॉल किया तो दैट्स गुड, बट अगर नहीं किया तो ये किस में हो गया, एडिक्शन में कन्वर्ट हो गया। आई होपफुली कि इस आपको समझ में आ गया। अब मैकेनिज्म की बात करें, यहाँ पे मैंने लिखा है कि जो डिपेंडेंसी है ये इसको हम साइकोलॉजिकल डिपेंडेंसी कह सकते हैं, ठीक है, क्योंकि आप उसके बिना खुशी ही नहीं हो। मैकेनिज्म ऑफ ड्रग एडिक्शन की बात करें तो एक नॉर्मल फंक्शन देख लेते हैं, फिर एक एडिक्शन का फंक्शन देखते हैं। नॉर्मल फंक्शन में क्या होता है कि नॉर्मल है आपका ब्रेन, आप नॉर्मल हो, लेकिन आ, आपकी लाइफ में कुछ अच्छा इवेंट होता है, कुछ आपको रिवॉर्ड्स मिलते हैं, कुछ आपको सरप्राइज़ मिलता है, तो नेचुरल सिग्नल आपके ब्रेन तक जाता है, ब्रेन तक जाता है, आपके रिवॉर्ड पॉइंट पे जाएगा, रिवॉर्ड रिवॉर्ड पॉइंट पे जाएगा, रिवॉर्ड पॉइंट पे डोपामाइन डोपामिनर्जिक न्यूरॉन से एक्सेस अमाउंट में रिलीज होगा। और ये जो डोपामाइन होता है स्टूडेंट्स, ये आपके हैप्पीनेस और गुड will, good feeling के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, हैप्पीनेस के लिए डोपामाइन रिस्पॉन्सिबल होता है। तो नॉर्मल फंक्शन में मैंने बताया कि आपको कुछ रिवॉर्ड मिला, आपको कुछ खुशी मिली, नेचुरल सिग्नल गया ब्रेन में, फिर रिवॉर्ड पॉइंट पे गया जहाँ से डोपामाइन रिलीज हुआ, आपको अच्छा फील हुआ, आप अच्छे से बात कर रहे हो, हैप्पीली हो, हैप्पीली बात कर रहे हो, आपकी लाइफ हैप्पी है। ये नॉर्मल फंक्शन है ब्लू लाइन वाला। अब अगर हम बात करें किसी एडिक्टर की, एडिक्शन की, तो अगर वो इंटेंसली ले रहा है, ये इंटेंसली मतलब खुद से दवा ले रहा है या तो प्रिस्क्राइब है तो बहुत लंबे समय से बाद में वो अनप्रिस्क्राइब या अनरिकमेंडेड हो गई है, तब भी ये क्या कहलाती है, एडिक्शन। अब इसमें क्या हुआ कि अब एडिक्शन के दौरान आपने ड्रग को लंबे समय तक लिया, पहले तो क्या हुआ, ड्रग एब्यूज़ या ड्रग का आप मिसयूज़ कर रहे हो, फिर आप क्या हो जाएगी, उस ड्रग की थ्रेशोल्ड आपके ब्रेन में बढ़ जाएगी, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो, उसको रिपीटेड डोज ले रहे हो, उसकी डोज क्या है, रिपीटेड ले रहे हो, तो जिससे ड्रग डिपेंडेंसी हुई। ड्रग डिपेंडेंसी हुई तो जो टॉलरेंस है आप क्या कि अब इतना ही आप उसके बियॉन्ड टॉलरेट नहीं कर रहे थे, बट ये क्या हो सकता है, बियॉन्ड टॉलरेशन हो सकता है। अब आप क्या करोगे कि आपको चाहिए क्या, नीड, जो एडिक्टर है उसको और ज़्यादा ड्रग की नीड होगी और वो ड्रग की डिमांड करेगा और फाइनली ये एडिक्शन के स्टेज में पहुंच जाएगा। तो ये रही ऑल ओवर आपकी मैकेनिज्म ऑफ ड्रग एडिक्शन। अब बात करते हैं इसके कुछ कॉजेज़ की और सिम्टम्स और सब्सटेंस की। तो कॉजेज़ की बात करें तो इंडिविजुअल बायोलॉजी, जैसे कि कुछ जेनेटिक डिसऑर्डर्स की वजह से हो सकता है कि भाई आ, उसको एडिक्शन हो सकता है किसी भी ड्रग का। और फैमिली फैक्टर्स, कुछ फैमिली फैक्टर्स की वजह से भी हो सकता है, सोशल या इन्वायरमेंट फैक्टर या अदर केसेस हो सकते हैं। इंसान थोड़ा सा डिप्रेस है, अपने मूड को स्टेबलाइज करने के लिए या अपने मूड को थोड़ा सा स्विंग करने के लिए वो कोई ड्रग ले रहा है और वो लंबे समय तक लेता गया लेता गया, तो ये एक तरह के से ड्रग डिपेंडेंसी हुई और फाइनली एट लास्ट एडिक्शन हो गया। बात करते हैं इसके सिम्टम्स की, तो क्या अगर कोई एडिक्टर है तो उसको क्या आइसोलेशन अच्छा लगेगा, सबसे सेपरेट आउट रहेगा, सब मतलब किसी को पसंद नहीं करेगा, जैसे कि एक डिप्रेशन में एक कंडीशन आती है, ठीक है। इस जो एडिक्टर्स होते हैं उनका क्या होता है कि वो आइसोलेट रहना पसंद करते हैं। आजकल ये आप लोग वर्ड बहुत सुन रहे होंगे, आइसोलेशन आइसोलेशन। तो एडिक्टर का भी जो सिम्टम्स हैं एडिक्शन का, आइसोलेशन, देन निगेटिव एक्टिविटी, कुछ उनके निगेटिव थॉट्स आते हैं उनके माइंड में और उनकी जो एक्टिविटी रहती है वो ऑलवेज निगेटिव रहती है कि हर किसी से लड़ पड़ना, झगड़ पड़ना, एक एगोरेंस और एक झगड़ालू प्रवृत्ति का इंसान बन जाना, लॉस ऑफ कंट्रोल, खुद के ऊपर कंट्रोल नहीं रहता क्योंकि आप अपनी खुशी को उस टैबलेट को दे चुके हो कि उस टैबलेट को या उस ड्रग को लिए बिना मैं खुशी ही नहीं हूँ, मैं हैप्पी नहीं हूँ। तो ये लॉस ऑफ कंट्रोल, खुद के ऊपर कंट्रोल नहीं है। Attempt to get more drug, अब उस कंडीशन में क्या होगा कि आप और ज़्यादा से ज़्यादा ड्रग को डिमांड करोगे। जब ज़्यादा ड्रग की डिमांड करोगे तो क्या होगी, आपको आ, क्या चाहिए उसके लिए, ज़्यादा मनी चाहिए, है ना, मनी चाहिए तो आप कुछ इलीगल काम भी कर सकते हो। अब बात करते हैं कुछ सबस्टेंस के आगे, जो मैंने एग्जांपल दिया था सबस्टेंस का कि कौन कौन से सबस्टेंस हो सकते हैं जिसको कि जिसकी वजह से आपको ड्रग डिपेंडेंसी हो सकती है या ड्रग एडिक्शन हो सकता है, like as amphetamine, cocaine, pain killer या मॉर्फिन या हेरोइन जो पेन किलर्स होते हैं उससे आपका एलएसडी हो गया, अल्कोहल हो गया, इवन देन इस कैटेगरी में हम सिगरेट भी रखते हैं, ये भी एक एडिक्शन है। सी एन एस स्टिमुलेंट्स हो गए हैं, सी एन एस को स्टिमुलेंट्स करने वाली ड्रग, एंटी एनजाइटी जो थोड़ा सा एनजाइटी को कम करने वाली दवा होती है, घबराहट या हेजिटेशन को कम करने वाली दवा होती है, उसका अगर हम लगातार यूज़ कर रहे हैं तो एंटी एनजाइटी। देन उसके बाद मूड स्टेबलाइज़र, मूड को स्टेबल करने के लिए जो ड्रग ली जाती है उसकी वजह से ड्रग डिपेंडेंसी या ड्रग एडिक्शन हो सकता है। एट लास्ट कैनाबिस, जो कि कैनाबिस सटाइवा से है, जिसको नॉर्मल लैंग्वेज में हम भांग बोलते हैं। तो ये कुछ सबस्टेंस हैं, मैंने आगे बोला था आपको कि हम यहाँ पे कुछ सबस्टेंस की बात करेंगे जिसकी वजह से क्या होगी, ड्रग एडिक्शन हो गया या ड्रग डिपेंडेंसी कॉज होगी। Thank you everyone. Next lecture में हम ड्रग इंटॉलरेंस की बात करेंगे। ओके।